हेलो फ्रेंड, Bihar के engineering college में Professor का बहुत बड़ी vacancy अभी आया आ रहा है Supaul college of engineering Supaul से। सुपौल कॉलेज ऑफ engineering जो कि गवर्नमेंट की एक संस्था है, Bihar गवर्नमेंट के द्वारा engineering college संचालित होती है, वहाँ पर आया हुआ है Professor की vacancy और मात्र ओनली इंटरव्यू दे करके, मात्र आप इंटरव्यू देना है, कोई एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है, कोई एग्जाम नहीं देना है, इंटरव्यू दीजिए और जॉब पाइए। एकदम वॉक इन इंटरव्यू है। आपको देखिए पेपर का एक कटिंग दिखा रहा हूँ जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर है एस एस सी मतलब सुपौल कॉलेज ऑफ engineering के advertisement zero four two thousand twenty two. इसमें आपका लिखा हुआ है सुपौल कॉलेज ऑफ engineering में वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू गेस्ट असिस्टेंट Professor और गेस्ट Lab Assistant और गेस्ट लैब इंस्ट्रक्टर का उनको चाहिए। इसके लिए अलग अलग डिपार्टमेंट का नाम दिया हुआ है और इसके एलिजिबिलिटी के बारे में भी अपीयर होने के लिए बारे में दिया हुआ है कि कितना एलिजिबिलिटी चाहिए, क्या क्या चीज़ आपको ले करके जानी है। सबसे पहले बता दें कौन कौन से चीज़ के सब्जेक्ट में अभी vacancy आई हुई है। ईसीई में असिस्टेंट Professor की vacancy है, गेस्ट असिस्टेंट Professor का ईसीई में vacancy है। ईसीई मतलब हो गया आपका इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन engineering, दूसरा हुआ है हमारा मैथमेटिक्स, तीसरा है इंग्लिश, चौथा है बायोलॉजी। ये चार सब्जेक्ट में बहुत बड़ी vacancy अभी सुपौल कॉलेज ऑफ engineering से आ रही है आपको गेस्ट असिस्टेंट Professor के तौर पर। इसमें आपको कोई एग्जामिनेशन फ़ी नहीं देना है, कोई एग्जाम नहीं देना है, ओनली इंटरव्यू दे करके आपको जॉब लेनी है। इसका आपको डेट है कि आपको इंटरव्यू देने जाना है सात ग्यारह दो हज़ार बाईस के लिए। सात ग्यारह दो हज़ार बाईस को आप में इसमें जा कर के अपीयर होकर के इसका इंटरव्यू केवल देना है, कोई एग्जाम एग्जाम नहीं देना इस टाइम में। अब दूसरा देखिएगा, दूसरा इसमें vacancy का नाम लिखा हुआ है गेस्ट Lab Assistant और गेस्ट लैब इंस्ट्रक्टर। इसका मतलब हो गया इसमें भी बहुत बड़ी vacancy आ रही है। सिविल engineering का है, Lab Assistant चाहिए, सीएससी में चाहिए, कंप्यूटर साइंस engineering में चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन engineering में भी इसको lab assistant, guest lab assistant और गेस्ट लैब इंस्ट्रक्टर की ज़रूरत है। इसमें भी कोई इंटरव्यू नहीं है, कोई एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू सात ग्यारह दो हज़ार बाईस को आपको देनी है। सुपौल कॉलेज ऑफ engineering जो कि बीना रोड में एकदम ठीक स्टेशन से आपको 500 मीटर की दूरी पर है, आप जाइएगा वहाँ पर इंटरव्यू दीजिए और इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। अभी आता है कि इसमें क्या क्या हमको क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होती है। तो क्वालिफिकेशन जनरली आपको पहले बता देते हैं, गेस्ट असिस्टेंट Professor का क्वालिफिकेशन सुन लीजिएगा। गेस्ट असिस्टेंट Professor के लिए आपको मास्टर डिग्री होना ज़रूरी है। जैसे ईसीई में जा रहे हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन engineering में, तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स में एमटेक होना ज़रूरी है, मैथ में आपको एम ए एम एस सी होना ज़रूरी है, इंग्लिश में आपका एम ए होना ज़रूरी है, बायोलॉजी में आपको एम एस सी होना ज़रूरी है। अब आते हैं कि हमको गेस्ट Lab Assistant में कितना क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो रिलेटेड, रिलेटेड डिसिप्लिन में, रिलेटेड ब्रांच में आपको डिप्लोमा या डिग्री हासिल हो, यानी आपको सिविल इंजीनियरिंग में आप बीटेक भी किए हो या डिप्लोमा भी, पॉलिटेक्निक भी है तो भी हो जाएगी। सीएससी में आपका बीटेक और डिप्लोमा में भी हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आपको बीटेक या डिप्लोमा तो भी आपका हो जाएगा। इसको सात ग्यारह दो हज़ार बाईस को इंटरव्यू है, आप जाइए, कोई एग्जामिनेशन फ़ी नहीं देना है। अब आती है बात कि हम यहाँ पर क्या क्या लेकर के जाएंगे। सबसे पहले जितने भी आपका एकेडमिक सर्टिफिकेट है ओरिजिनल, वो सारा लेकर जाना है। मतलब यदि आप Lab Assistant में जाते हैं तो आपको टेंथ, ट्वेल्थ और बीटेक या डिप्लोमा का टोटल सर्टिफिकेट लेकर के जाना होगा। दूसरा बात, यदि आप मान लीजिए प्रोफेसर में जाते हैं तो आपको tenth, twelfth, BTech, MTech या एमएससी जो भी है आप उसको ले जाना होगा। फिर इसके साथ ही साथ आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, कैटेगरी का सर्टिफिकेट और इस सीवी का हार्ड कॉपी लेके जाना होगा। दो गो आपको फ़ोटो लेके जाना होगा, सारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का भी फ़ोटो कॉपी लेके जाना होगा, दो गो रिसेंट फोटोग्राफ भी लेके जाना होगा। तो इतना सब चीज़ लेके आपको जाना है। ये आपका क्वालिफिकेशन और ये सबसे बड़ी vacancy है कि आपको बिना कोई एग्ज़ाम का, बिना किसी एग्जामिनेशन फ़ी का डायरेक्ट आपको जॉब दे रहा है। और ये जॉब का आते हैं कितना सैलरी होगी और क्या क्या इंपॉर्टेंस होगा। देखिए, सबसे पहले एजुकेशन एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो हम बता दिए, ए आई सी टी या फिर आपका जो DST के नियम पर है, क्योंकि जो हमारा ये गवर्नमेंट engineering college Bihar का होते हैं वो जनरली हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंडर में चलता है डिपार्टमेंट के, तो उसके नॉर्मल पर इसमें लिखा हुआ है कि जितने भी अभी बच्चे आएंगे यहाँ पर, जितने भी कैंडिडेट आएंगे मैथ में या इंग्लिश में या बायोलॉजी में, यदि वो नेट क्वालिफाई हैं और पीएचडी क्वालिफाई हैं तो उनको प्रीफ्रेंस दी जाएगी, वो मतलब फर्स्ट प्रायोरिटी होंगे इसमें बहाली का। दूसरा, तीसरा है कि यदि वो रिटायर्ड हैं टीचर, उनका प्रेफरेंस है, रिटायर्ड टीचर का टीचर है तो उनको भी प्रेफरेंस दिया जाएगा। चौथा है कि इसमें जनरली आपका टेम्प्रोरी बेस है, गेस्ट है, अतिथि हैं, जनरली टेम्प्रोरी बेस है, नीड पर है, रिमुनरेशन बेस्ड आपका सैलरी मिलेगी। ये अगला बात, रिमुनरेशन क्या होता है, तो ये जनरली आपका एक बिल बनाया जाता है, वहाँ पर भी आप जाएंगे जॉब करेंगे तो बिल बनाएंगे। ऑलरेडी कैसे बिल बनता है इसका हम एक आपको डिटेल दे देंगे कि जो भी आप गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर हैं वो भी इस वीडियो को देख लें। तो उसको बिल बनाना होता है और बिल पर आपको जितना पैसा आप इशू बिल बनाइएगा उतना पैसा दिया जाता है। जनरली गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर को पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उससे कम से कम ही होना चाहिए, मतलब मैक्सिमम पचास हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। आप चाहें तो फुल भी बना के दे सकते हैं यदि आप वैसा काम किए हैं तब। फिर हमारा आता है तीसरा गेस्ट Lab Assistant का। गेस्ट Lab Assistant या फिर गेस्ट लैब इंस्ट्रक्टर का मैक्सिमम सैलरी आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिलेगा। आप जिस हिसाब से काम करते हैं जनरली आपको गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर यदि आप एक क्लास लेते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये दिया जाता है, और गेस्ट Lab Assistant वाले को एक क्लास मतलब वन आवर क्लास का एक क्लास का आठ सौ रुपये दिया जाता है।
फिर आपको आगे लिखे हुए हैं सिक्स नंबर में कि इंस्टीट्यूट आपका रिवर रिजर्व रखी है एडवर्टाइजमेंट एंड नोटिफिकेशन को इंटरव्यू लेगी या ना लेगी, इसको नोटिफिकेशन आएगी तो हम बता देंगे, ऐसा कुछ होता नहीं है। जनरली आप सात ग्यारह दो हज़ार बाईस को इंटरव्यू देने जाइएगा। यदि कुछ आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा ताकि आने वाला वीडियो सब्सक्राइब करिएगा तो पता चल जाएगा। इसमें हम पूरे के पूरे जब भी vacancy आती है तो उसका अपडेट देते रहते हैं। सर्विस आपका गेस्ट असिस्टेंट Professor का होगा, गेस्ट टेक्निकल असिस्टेंट का होता होगा, बिना कोई नोटिस, विथआउट नोटिस के, बिना कोई अनसेटिस्फैक्टरी काम में आपको निकाल दिया जाएगा। इसमें कोई टी ए डी आने जाने में नहीं होगा। रिजर्वेशन आपका स्टेट गवर्नमेंट रूल से अप्लाई होगा। मतलब ये सबसे बड़ी vacancy है, बिना एग्जाम के, बिना एग्जामिनेशन फी के आपको एक जॉब मिल रही हो, फिफ्टी थाउजेंड की जॉब है। पच्चीस से पचास हज़ार रुपये आपको दोनों जॉब में मिलेगी। ये आप देख लीजिए और आप ये डेट एक बार मेमोराइज कर लीजिए, सात ग्यारह दो हज़ार बाईस। ऐसे ऐसे वीडियो हम हमेशा डालते रहते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि गवर्नमेंट कॉलेज में, इंजीनियरिंग में या पॉलिटेक्निक में कभी भी गेस्ट असिस्टेंट, Professor, लेक्चरर या फिर Lab Assistant की बहाली आएगी तो सबसे पहले आपको वीडियो मिल जाएगा। Thank you.